जोतिष के ऐसे कई पहलू हैं जिन से व्यक्ति के बारे में जानना आसान हो जाता है। आज इस वीडियो में शुकरवार को पैदा होने वाले लोगों के बारे में बात करेंगे। उनके छुपे हुए राज बताएंगे। आपको बता दें कि जिन लोगों का जन्म शुक्रवार को होता है उन लोगों पर लक्षमी और शुक्र का प्रभाव होता है। इस दिन जन्में लोग बहुत तिक सुख सुविधाओं के शुकीन होते हैं। शुक्रवार के सुवामी ग्रह शुक्र हैं और इसकी देवी लक्ष इसलिए इस दिन जन्म लेने वाले लोग शौकीन मिजास के होते हैं। अगर इन लोगों के रंग रूप की बात करें तो इनकी आखें बड़ी और रंग गोरा होता है। ज्यादतर लोगों के बाल गुंगराले और भुजाएं लंबी होती हैं। माना जाता है कि शुकरवाल को जन्म लेने वाले लोग विपरीत लिंग के प्रती विशेश आकरशन होता है। इसके साथ ही वो चत्र होते हैं। कलात्मक चीजों से इनका लगाव ज्यादा होता है। इस दिन जन्में लोग अधिकतर खुश रहते हैं। इनके चेहरे पर रौनक रहती है। विरुधियों को पक्ष में करने की कला इनमें खास होती है। इसके साथ ही दूसरों को बातों ही बातों में आकरशित करने की भी इनमें अच्छी योगिता होती है। संगीत, लेखन, चितरकला, फिल्म, फैशन, ब्यूटी इंडस्ट्री में ये काफी सफल होते हैं। शुकरुवार को जन्म लेने वाले लोगों को तारीफ सुनना काफी पसंद है। इसके साथ ही इन लोगों को मौसम बदलने के साथ सर्दी जुकाम जल्दी लग जाती है। विर्द वस्थ के कारण इनके प्रिम संबंद स्थिर नहीं रह पाते। लेकिन जब ये शादी के बंदन में बंद जाते हैं तो इनका दामपत जीवन अच्छा बीठता है। इनके जीवन साथ ही इनको पाकर खुश रहते हैं। इसके लावा इस दिन को जन्मे लोग बेहत खुब्सूरत, आकरशक और मीठा बोलते हैं। ये जो भी कहते हैं बहुत सरलता और सीधे तरीके से कह जाते हैं। अगर इनके सुभाव के नकारत्मक पहलूं की बात करें तो घमंड, एहिंकार और सैयम की कमी एहम है। ये जरुश से ज़्यादा शो ओफ करना पसंद करते हैं। अपने श इनके अंदर की एक और बड़ी कमी होती है। शुकर का प्रभाव मन को चंचल बनाता है। यही कारण है कि प्रेम के मामली में ऐसे लोग एक जगह नहीं टिक पाते। ये अपने पार्टनर कई बार बदलते हैं लेकिन सच्चे प्यार के मिलने पर उसका साथ भी कभी नहीं छोड़ते। यही वज़ा है कि इनका वैवाहिक जीवन सफल होता है। कुंडिली टीवी डैसक से दिक्षा गुपता की रिपोर्ट।